अगर हम टेक्सोनमी की हिस्ट्री की बात करें तो ये इतनी ही प्रानी है जितनी के language skill of mankind है टेक्सोनमी है क्या टेक्सोनमी को अगर हम define करें तो जो टेक्सोनमी है टेक्सोनमी is the science of naming, describing, classifying organism including all plants, animals, microorganisms of the world यानि इस ब्राश के अंदर हम organisms को नाम देते हैं उनको classify करते हैं उनको describe करते हैं इसमें तमाम किसम के organism शामिल है चाहे वो plants है, चाहे वो animals है, चाहे वो microorganism है अब अगर हम native जो people हैं उनकी बात करें या जो native tribes की बात करें तो native tribes used to call species on the basis of their morphological characters यानि जो organisms के morphological characters हैं उसकी base के उपर वो organisms को different species के अंदर divide करते हैं उनकी जो contribution है उसकी बात करें तो उसमें जो Simpson है इसने 1961 के अंदर provided a valuable survey of history of taxonomy ये एक ऐसा taxonomist था जिसके बारे में ये कहा जाता है कि he is one of the most influential plantologist of 20th century plantologist कौन होते हैं ये fossils के expert हैं ये fossils की study करते हैं और ऐसे animals जो के पराने जमाने के अंदर मौजूद थे फिर ये किसी तरीके से महफूज हो जाते हैं ये उन animals के उपर study करते हैं तो ये 20th century का जो plantologist है ये एक मशूर plantologist है और इन्होंने जो fossil taxonomic studies थी वो बहुत जादा की और उसके उपर surveys conduct किये और इसने अपने views पेश किये he published extensively on taxonomy of fossil and extinct animals यानि इसने जो ज्यादा काम किया इसके अंदर इसने जो taxonomy थी मुक्तलिफ fossils की उनको describe किया उनके surveys conduct किये और खास दोर पर ऐसे animals ऐसे fossil जो के extinct हो चुके हैं इसी तरीके से अगर हम smith की बात करें तो smith भी एक taxonomist था और ये British Museum के अंदर काम करता था इसने अपना काम 1849 के अंदर start किया और 1851 से 1870 के दरम्यान में इसने खास दोर पर जो insects हैं आंट्स हैं उनके उपर अपनी studies complete की और 20 years के दोरा 28 years की जो इनकी study थी इस period के दुरान इन्होंने तक्रीबन 25 genre describe किये तक्रीबन 702 fishes इन्होंने describe की इसी तरीके से अगर हम Mittler की बात करें तो ये एक Austrian entomologist है entomologist insects की study करते हैं इन्होंने क्या किया? He worked on history of higher taxonomy and also on the classification of insects इनका जो ज्यादा काम है वो insects की classification के उपर है तो इन्होंने अपना जो ज्यादा focus रखा वो insects को describe करने के लिए insects की नई fishes दर्याफ़ करने में गुजारा इसी तरीके से अगर हम मायर की बात करें तो मायर ने 1982 के अंदर details provide की history के different periods की इसने क्या किया? इसने basically जितनी भी taxonomic history है उसको मुख्तलिफ periods के अंदर divide किया अब इसने जो taxonomy का जितना भी period था उसको four periods के अंदर divide किया उसको इसने period one, period two, period three और period four का नाम दिया तो next module के अंदर हम देखेंगे के ये जो मुख्तलिफ periods थे इनके अंदर major contributions क्या थी और क्या क्या major काम हुए